बिग बॉस सीजन 18 का आगाज 5 अक्टूबर से होने वाला है और ऐसे में इस बार बिग बॉस के घर में एक नहीं दो नहीं तीन नहीं बलकि 5-5 बहुएं टेलिविशन इंडस्ट्री की जो हैं वो आप सभी दर्शकों को नजर आएंगी शो में अपने ग्लामर के जल्वे बि है ये 5 टेलिविशन इंडस्ट्री की बहुएं कौन सी हैं तो चलिए आज के इस खास रिपोर्ट में हम आपको इनहीं पांच एक्ट्रिस के नाम बताते हैं लेकिन उससे पहले अगर अब तक आप लोगों ने हमारे यूट्यूब चानल इंदुस्तान ने उसको सब्सक्रा पहुएं में से सबसे पहला जिंसका नाम आता है वो है अक्ट्रिस निया शर्मा का वेल इनके बारे में जो अपडेट्स है वो तो हम आपको देते आ ही रहे हैं इन्होंने जो है प्रोमो की शूटिंग भी कर ली है प्रोमो में क्या देखने को मिलेगा ये भी हमने आपको बताया है और निया शर्मा जो की टेलिविजन इंडस्ट्री की जानी पहचानी अदाकारा है बहुं है ये आपको बिग बॉस 18 में अपने ग्लैमर का जल्वा जो है वो दिखाती हुई नजर आएंगी आप सभी दर्शकों को एंटेटेन करती हुई नजर आएंगी इन्हों जो है हम आपको बता दे कि काफी सालों से इस शो को रिजेक्ट किया था लेकिन एट लास सी में इस शो को साइन करना ही पड़ा शो में आने के लिए मेकर्स को हां कहना ही पड़ा तो वहीं दूसरे नंबर पर जो एक्ट्रिस आती है उनका नाम है कनिका मान जी हां दोस्तों टेलेविजिन की ही ऐक्ट्रेस कने का मान जो हैं वो भी बिगबॉस 18 का हस्सा बन चुकी हैं ये भी आपको बिगबॉस 18 में जो हैं अपनी खुपसूर्ती से साती साथ अपने जो है?!" स्किल्स से जो है एंटर्टेन करती हुई नजर आएंगी तो वहीं तीसरे नमबर पर आती है अक्ट्रस सोनाली विंगुरले करवल टेलिविजन के काफी सारे शोज में जो हैं काफी सारे सीरियल्स में जो हैं सोनाली आपको नजर आई हैं बहु के किरदार में बेटी के किरद परिमा सिंगह रॉय का जी हां दोस्तों ये भी टेलिविजन इंडस्ट्री की ही एक्ट्रेस हैं इन्होंने भी काफी सारे शोज में और साती साथ बंगाली इंडस्ट्री में भी काम किया है तो वहीं पांचवे नंबर पर जो आती है एक्ट्रेस उनका नाम है चाहत पांडे वेल नत जैसे शो में काम करने के बाद अब चाहत पांडे जो है बिग बॉस 18 का हिस्सा बन चुकी है एक्ट्रेस होने के साथ साथ चाहत पांडे जो है वो एक पॉलिटीशन भी है आम आदमी पार्टी की तरफ से जो है ये चुनाव लड़ रही थी और अब जो है ये पॉलिटीशन इंडस्ट्री की जिनका नाम जो है आ रहा है अभी तक उनका नाम कर्फर्म नहीं हुआ है लेकिन हम आपको बता दें कि शायद सुर्भी जोती जो है वो भी बिग बॉस 18 का हिस्सा बन सकती है लेकिन कन्फरमेशन आना जो है अब तक बाकी है जैसे ही ये नि लुस्तानियोस की रिपोर्ट